चलिए दोस्तों, ट्रैक्टर को स्टार्ट करके आपको इसका आवाज़ सुना देते हैं। कुछ इस तरह से इसका आवाज़ है और स्टीयरिंग को तो आप एक उंगली में घुमा लेंगे, कुछ इतना स्मूथ है। नमस्कार, मैं रितेश कुमार। हमारे पीछे ट्रैक्टर खड़ा हुआ है Mahindra yuvo tech plus 575 DI, उसका टू व्हील ड्राइव वाला वेरिएंट। और लेटेस्ट न्यूज़ ये है कि यह 2024 वाला वेरिएंट है और इसमें आपको डीजी सेंसर सपोर्ट भी मिल जाता है। तो आगे वीडियो में इस ट्रैक्टर के पूरा जानकारी देखेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं India tractor tech के साथ। लेफ्ट साइड से ट्रैक्टर कुछ इस प्रकार से दिखाई देता है और ये रहा इसका फ्रंट व्यू और फ्रंट में आपको बम्पर लगा के दिया जाएगा और राइट साइड से ट्रैक्टर के पूरे डिज़ाइन को देख सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पर ये डीजी सेंस लिखा हुआ मिल जाता है और इसका जो सेटअप है वो आप ये देख सकते हैं ड्राइवर सीट के नीचे में लगा हुआ है। तो अब आप अपने इस ट्रैक्टर में भी मोबाइल के जरिए से पूरा नज़र रख सकते हैं कि आपका ट्रैक्टर कौन से लोकेशन पे काम कर रहा है और कहीं आपके तय किए हुए सीमा से बाहर तो नहीं जा रहा है। ये सब चीज़ आप मोबाइल पे घर बैठे बैठे देख पाएंगे। तो अब आपको पेन कॉपी लेकर ट्रैक्टर के पीछे चलने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। तो चलिए दोस्तों, हमेशा की तरह इंजन से शुरुआत करते हैं। इसमें उनतीस सौ उनासी सीसी का 4 सिलेंडर नेचुरली एस्पिरेटेड इंजन मिल जाता है, जो कि बॉश के इनलाइन फ्यूल पंप के साथ में आता है। और यहाँ से आप पूरे ये इंजन के अरेंजमेंट को देख सकते हैं, बिल्कुल नीट एंड क्लीन दिया हुआ है और इसमें आपको ड्राई टाइप का एयर फिल्टर मिल जाता है। इसके अलावा जो कूलेंट है यहाँ पर दिया हुआ है और इंटेक आपको यहाँ से मिल जाएगा। और रेडिएटर में एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन के लिए सामने में ग्रिल भी लगाया हुआ है और जो रेडिएटर फैन है ये फाइबर का मिलेगा। और इस ट्रैक्टर में आपको छः साल का स्टैंडर्ड वारंटी मिल जाता है, मतलब शुरू के जो दो साल है वो पूरे ट्रैक्टर के लिए रहेगा और बाकी चार साल आपको इंजन और गियर बॉक्स के लिए मिलता है। इसके अलावा इस ट्रैक्टर में आपको फर्स्ट सर्विस के बाद प्रत्येक चार चार सौ घंटे के अंतराल में सर्विस कराना होता है, मतलब चार सौ घंटे का इस ट्रैक्टर में आपको सर्विस इंटरवल देखने को मिल जाएगा, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। इससे समय और पैसा दोनों बचेगा। और पहले सौ घंटे तक आपको इस बात का ध्यान रखना है कि जब भी आप अपने ट्रैक्टर को चलाएं तो ट्रैक्टर को उन्नीस सौ आर पी एम से अधिक पे नहीं चलाना है और कोशिश करें कि थोड़ा बहुत लोड पर ही ट्रैक्टर को चलाएं और आइडियल कंडीशन में ट्रैक्टर को ऑन करके ना रखें। इसके अलावा जब भी आप पीटीओ चालित उपकरण का यूज़ कर रहे होंगे तो उस कंडीशन में अट्ठारह सौ आर पी एम से अधिक पे आपको इंजन को नहीं चलाना है। ऐसा केवल जब तक आपका ट्रैक्टर सौ घंटे नहीं चला तब तक ही करना है। उसके बाद आप अपने ट्रैक्टर को अपने हिसाब से किसी भी आरपीएम में चला सकते हैं। और दोस्तों अगर इस एचपी कैटेगरीज के और भी ट्रैक्टर्स के वीडियो आप देखना चाहते हैं तो ऊपर आई बटन में क्लिक करके देख सकते हैं, वहाँ पे आपको अनेकों ट्रैक्टर्स की वीडियो मिल जाएंगे। और फ्रंट में कुछ इस प्रकार का नॉन एडजस्टेबल एक्सल मिल जाता है। और जो फ्रंट टायर का साइज है वो सात पचास सोलह का दिया हुआ है।
और किसान भाइयों, आपका थोड़ा सा समय लेकर हम आपको यह बताना चाहते हैं कि हमने ट्रैक्टर कंपैरिजन के लिए आज़ाद ट्रैक्टर नाम से नया चैनल बनाया हुआ है और इसका जो लिंक है डिस्क्रिप्शन और आई बटन दोनों जगह पर मिल जाएगा। तो आप यहां पर जाकर किसी भी ट्रैक्टर का कंपैरिजन वीडियो देख सकते हैं। अगर आपको हमारा कंपैरिजन वीडियो पसंद आता है तो आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। तो चलिए अब टॉपिक पर वापस आते हैं।
इसके अलावा इसमें डबल एक्टिंग पावर स्टीयरिंग मिल जाता है और इसके फोर व्हील ड्राइव वाले वेरिएंट में आपको केवल सिंगल एक्टिंग ही मिलेगा। और इसका फोर व्हील ड्राइव वाला वेरिएंट का वीडियो देखने के लिए ऊपर आई बटन में क्लिक करके देख सकते हैं। और इस ट्रैक्टर के पावर फिगर की बात करते हैं, 47 एचपी का पावर 2000 इंजन रेटेड आरपीएम पर और लगभग 192 न्यूटन मीटर का टॉर्क प्रोड्यूस करता है। और जिस ट्रैक्टर में जितना अधिक टॉर्क होता है वह किसी लोड को उतनी आसानी से खींच सकता है। और इस ट्रैक्टर में भी आप इलेवन टीन तक के कल्टीवेटर को चला सकते हैं। और यहाँ पे आप इसके लेवल प्लेट को देख सकते हैं, इसमें PTO power, S F C, manufacturing date सब चीज़ बताया हुआ।
और किसान भाइयों, आपका थोड़ा सा समय लेकर हम आपको यह बताना चाहते हैं कि हमने ट्रैक्टर कंपैरिजन के लिए आज़ाद ट्रैक्टर नाम से नया चैनल बनाया हुआ है और इसका जो लिंक है डिस्क्रिप्शन और आई बटन दोनों जगह पर मिल जाएगा। तो आप यहां पर जाकर किसी भी ट्रैक्टर का कंपैरिजन वीडियो देख सकते हैं। अगर आपको हमारा कंपैरिजन वीडियो पसंद आता है तो आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। तो चलिए अब टॉपिक पर वापस आते हैं।
और दोस्तों, इसके प्लेटफॉर्म पर चढ़ने के लिए सिंगल फुट स्टेप दिया हुआ है और यहाँ से आप पूरे प्लेटफॉर्म को देख सकते हैं। चलिए ऊपर चढ़कर देखते हैं। ये रहा पूरा डैशबोर्ड, स्टीयरिंग व्हील और पूरे फेंडर का फुल लुक। और यहाँ से आप पूरे मीटर कंसोल को देख सकते हैं। इसमें सेमी डिजिटल टाइप का मीटर कंसोल दिया हुआ है और इसमें आपको बहुत से इन्फॉर्मेशन मिल जाएंगे, सर्विस रिमाइंडर, न्यूट्रल, पार्किंग का, low battery indication, high beam का light, high temperature, oil pressure. Clutch में अगर पैर रख के चलाएंगे तो आपको बताने लग जाएगा, अगर डीजल में पानी बन जाते हैं तो भी वो यहाँ पे इंडिकेट कर देगा। तो काफ़ी अच्छा इन्फॉर्मेटिव इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर इसमें मिल जाता है। बाकी ये सब बटन्स आपको मिल जाएंगे। ये प्लाउ लैंप ऑन ऑफ करने के लिए है, इग्निशन की, इंजन स्टॉप करने के लिए, चार्जिंग सॉकेट और पार्किंग लाइट्स ऑन ऑफ करने के लिए। और यहाँ से आप इसके पैडल्स को देख सकते हैं, इसमें पुश टाइप के पैडल्स दिए हुए हैं, लेकिन फिर भी ये काफ़ी ज़्यादा स्मूथ मिलता है। और इसमें ऑयल में डिस्क ब्रेक मिल जाएगा। और इसमें हाई, लो, मीडियम और वन टू थ्री फोर के साथ में बारह फॉरवर्ड और तीन रिवर्स गियर मिल जाएगा। और इसका जो गियर बॉक्स है ये कांस्टेंट मैश टाइप का दिया हुआ है। और ट्रैक्टर में जितने नंबर ऑफ गियर्स अधिक होते हैं उतनी अच्छी बात होती है, क्योंकि आप प्रत्येक इंप्लीमेंट के हिसाब से सही गियर रेशियो चुनाव आसानी से कर पाएंगे। और इसमें डिफरेंशियल लॉक नीचे में देखने को मिल जाता है और इसके नीचे में जो नॉब दिया हुआ है इसकी मदद से आप इसके लोअर लिंक के ड्रॉप रेट को कम ज़्यादा कर सकते हैं। और लेफ्ट साइड में पीटीओ को ऑन ऑफ करने के लिए यहाँ पर लीवर मिल जाएगा। और यहाँ पर गियर सिलेक्शन चार्ट दिया हुआ है, इसको आपको जरूर से फॉलो करना चाहिए। और इसमें position control, draft control lever right side में मिल जाता है, जो कि बिल्कुल ही आपके पहुंच में है।
और ये ये रहा इसका ब्रेक लॉक करने के लिए। और आप इसी तरह से Mahindra tractors का वीडियो देखने के लिए ऊपर आई बटन में क्लिक करके सभी Mahindra tractors का वीडियो देख सकते हैं। इसके अलावा आपको Mahindra का कोई भी ट्रैक्टर परचेस करना हो तो डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लोकेशन में आके आप अपना मनपसंद Mahindra Tractor परचेस कर सकते हैं और डिस्क्रिप्शन में ही आपको कॉन्टैक्ट नंबर भी मिल जाएगा। बात करें इसके पीटीओ का तो इसमें तिरालीस दशमलव एक एच का सिक्स स्प्लाइन पीटीओ मिल जाता है। और जैसे कि आप ये देख सकते हैं कि इस एच कैटेगरी में आपको तिरालीस एच का पीटीओ पावर मिल जाता है, मतलब इसमें जो पीटीओ लॉस है काफ़ी कम हुआ है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और इसमें ईपी साइक्लिक टाइप का रियर एक्सल मिल जाएगा और इसको आपको ग्रीसिंग करना होता है। इसके अलावा अगर इसके हाइड्रोलिक्स की बात करें तो इसमें सत्रह सौ के जी की लिफ्टिंग कैपेसिटी मिल जाएगी और यहाँ पर सिंगल ऑक्सिलरी वाल्व दिया हुआ है। और ये जो हिचिंग पॉइंट है इसको आप यहाँ से यहाँ तक किसी भी हाइट में रख सकते हैं। और ये रहा इसका सामने का बम्पर, इसको डिलीवरी के समय निकाल कर सामने में फिट किया जाता है और इसमें प्लाउ लैम्प कुछ इस प्रकार से मिल जाएगा। और किसान भाई, अगर आप में से किन्हीं के पास ये वाला मॉडल है तो आप हमारे साथ अपना एक्सपीरियंस जरूर शेयर करें और यह बताएं कि आपका जो ट्रैक्टर है वो प्रति घंटे कितना डीजल लेता है। तो दोस्तों इतना कुछ देखने को मिलता है आपको Yuvo tech plus पाँच सौ पचहत्तर डी आई न्यू मॉडल में। और अगर आपके मन में इस रिलेटेड और कुछ डाउट है, कुछ क्वेश्चन हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, जवाब देने का पूरा कोशिश करेंगे। तो चलिए आते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।